कोविड-19 लॉकडाउन, स्कूल खोलने से पहले विचार हेतु कुछ पहलू। ये मानते हुए कि कोविड-19 के वैक्सीन को आने में अभी साल भर लग सकता है, यानी स्कूल जब भी खुलेंगे तब सावधानी बरतनी आवश्यक होगी ताकि ये वायरल इन्फेक्शन पुनः ना फैले। इस कारण स्कूल खोलने से पहले school administration, parents और students को भिन्न पहलुओं पर विचार करना आवश्यक है। इन पहलुओं को समझाने के लिए मैं इनको पाँच भागों में विभाजित कर रहा हूँ। पहला, स्वास्थ्य और सावधानी। दूसरा, पढ़ाई से संबंधित मुद्दे। तीसरा, सामाजिक मुद्दे। चौथा, आर्थिक मुद्दे। और पांचवा, भविष्य के लिए बेहतर तैयार। स्वास्थ्य और सावधानी, कुछ सवाल जिन पर विचार करना अनिवार्य हो जाता है। स्कूल खोलते समय शायद सोशल डिस्टेंसिंग की ज़रूरत होगी। इसके लिए पॉलिसी हो सकती है पूरा स्कूल एक साथ खोला जाए या प्राइमरी, मिडिल और सीनियर स्कूल विभाजित करके खोले जाएँ। प्राइमरी स्कूल पहले खोलने के कुछ लाभ हैं। छोटे बच्चों को निर्देशित शिक्षा की ज़्यादा ज़रूरत होती है। बड़े students तो फिर भी कुछ हद तक आत्मनिर्देशित शिक्षा और ऑनलाइन संसाधनों का उपयोग करते हुए सीख सकते हैं। अगर किसी कक्षा के बच्चों को कोई ज़रूरी परीक्षा देनी है, जैसे बोर्ड एग्ज़ाम्स या बारहवीं क्लास के बाद कोई कंपटीशन की तैयारी, तो स्कूल खुलने पर इन students को प्रायोरिटी देना ठीक होगा। सोशल डिस्टेंसिंग की एक और पॉलिसी हो सकती है, हर क्लास में एक दिन केवल आधे बच्चे आएँ, जैसे ऑड और इवन रोल नंबर या स्कूल बस के रूट के मुताबिक। आधे बच्चे ही आएँगे तो विद्यार्थी थोड़ा दूर दूर बैठ सकेंगे। स्कूल में प्रवेश से पहले सबका टेम्परेचर चेक और हाथ धोने के लिए साबुन का ठीक मात्रा में प्रबंध। स्कूल के बजट में इसके लिए इंतज़ाम। अगर किसी विद्यार्थी, अध्यापक या स्टाफ को बुखार या खांसी हो जाती है तो उनका छुट्टी लेना अनिवार्य हो ताकि और बच्चों और अध्यापकों की सेहत को खतरा ना पहुंचे। वृद्ध या किसी बीमारी से ग्रस्त अध्यापकों के लिए पॉलिसी, क्या वे स्कूल आएँ? क्या स्कूल ना आने पर भी उन्हें वेतन मिले? वे घर बैठे कोई और उपयोगी भूमिका निभा सकते हैं? इन प्रश्नों पर विचार। पढ़ाई से संबंधित मुद्दे। स्कूल खुलने पर क्या बच्चों का स्कूल आना अनिवार्य होना चाहिए? अगर कोई अभिभावक अपने बच्चे को स्कूल ना भेजना चाहें तो क्या ऐसा करने की उन्हें अनुमति होगी? हो सकता है उस घर में कोई बुजुर्ग या कोई बीमार व्यक्ति है, इसलिए अभिभावक बच्चे को स्कूल नहीं भेजना चाहते। ऐसी परिस्थितियाँ आ सकती हैं, इसलिए स्कूल अटेंडेंस को लेकर विवेकपूर्ण पॉलिसी बनाना ही बेहतर होगा।
जो बच्चे किसी कारण स्कूल नहीं आ सकते, उनकी पढ़ाई जारी रहे, इसके लिए समाधान ढूँढने पड़ेंगे। जैसे स्कूल के अध्यापकों के द्वारा उन्हें घर पर फ्री ट्यूशन या ऐसे प्रबंध कि वे ऑनलाइन क्लास कर पाएँ। इतनी छुट्टी हो जाने के कारण इस एकेडमिक ईयर में सिलेबस तो पूरा नहीं हो सकेगा। इस सिलेबस को आफ्टर स्कूल एक्स्ट्रा क्लासेस, गर्मी की छुट्टियों के दौरान एक्स्ट्रा क्लासेस और शायद अगले एकेडमिक ईयर में भी एक्स्ट्रा क्लासेस करके पूरा करना पड़ेगा। इसकी प्लानिंग करनी पड़ेगी। ऐसा हो सकता है कि सिलेबस पूरा करने की जल्दी में अध्यापक ज़्यादा तेज़ी से पढ़ाएँ, जिसको एक्सेलरेटेड लर्निंग कहते हैं। ऐसे में कुछ बच्चों को रिमीडियल टीचिंग की ज़रूरत पड़ेगी, इसकी भी प्लानिंग करनी पड़ेगी। लंबी छुट्टी में बच्चे पढ़ाया हुआ भूल जाते हैं, इसके लिए भी स्कूल खुलने पर रिमीडियल टीचिंग और एक्स्ट्रा क्लासेस की प्लानिंग करनी पड़ेगी। सिलेबस पूरा करना, एक्स्ट्रा क्लासेस, रिमीडियल टीचिंग और घर की परेशानियाँ, इन कारणों की वजह से students और टीचर्स तनावग्रस्त हो सकते हैं। स्कूल को मेंटल हेल्थ पर प्रोग्राम चलाने पड़ सकते हैं, इसकी भी प्लानिंग करनी पड़ेगी। सामाजिक मुद्दे। 2014-15 में इबोला इन्फेक्शन की वजह से पश्चिम अफ्रीका के कुछ देशों में स्कूल आठ महीनों के लिए बंद कर दिए गए थे। इस कारण वहाँ कई सामाजिक समस्याएँ उत्पन्न हो गई थीं। ऐसा नहीं है कि भारत में ये समस्याएँ आएँगी, परंतु पहले से इन पर विचार कर इनसे निपटने की प्लानिंग उपयोगी होगी। अर्थव्यवस्था में आर्थिक मंदी के कारण बेरोजगारी बढ़ना और आय कम होना, बढ़ती गरीबी के कारण खासकर ग्रामीण क्षेत्र में बच्चों को स्कूल ना भेजकर उनको खेती में लगाना, गरीबी के कारण बाल श्रम, चाइल्ड लेबर बढ़ना, कठिन परिस्थितियों, बेरोजगारी और गरीबी के तनाव के कारण घरेलू हिंसा, डोमेस्टिक वायलेंस बढ़ना। अगर किसी बच्चे के घर में किसी को वायरल इन्फेक्शन हो जाए तो ठीक होने के बाद भी अन्य बच्चों का उस बच्चे से दूर रहना या उसे चिढ़ाना और डराना, बुलिंग। किशोर गर्भावस्था, टीन प्रेगनेंसी का बढ़ना और इससे अन्य सामाजिक समस्याएँ उत्पन्न होना। आर्थिक मुद्दे। बढ़ती बेरोजगारी और अभिभावकों की आय में कमी को ध्यान में रखते हुए स्कूलों को ज़्यादा विद्यार्थियों को निशुल्क पढ़ाने की व्यवस्था करनी पड़ेगी। इसके लिए स्कूलों को शायद सरकार, कंपनियों और धनवान लोगों से मदद लेनी पड़ेगी। इसकी प्लानिंग। अभिभावकों पर वित्तीय भार, फाइनेंशियल बर्डन कम से कम हो, इसके लिए स्कूलों को नए आइडियाज़ ट्राई करने पड़ेंगे, जैसे स्कूल यूनिफॉर्म को अनिवार्य ना बनाना, लाइब्रेरी में अधिक टेक्स्ट बुक्स का प्रबंध ताकि बच्चों को किताबें खरीदनी ना पड़ें, या जहाँ संभव हो ई टेक्स्ट बुक्स का प्रयोग। भविष्य के लिए बेहतर तैयार।
कोविड-19 के वैक्सीन को आने में अभी समय लगेगा और वैक्सीन के आने के बाद भी इसके आवश्यक मात्रा में बनाए जाने और वितरण में तो और भी समय लगेगा। इस बीच ये इन्फेक्शन दोबारा फैल सकता है, जिसको सेकेंड वेव कहा जा रहा है। अगर ऐसा हुआ तो हमें अनुभव से सीखते हुए ऐसी परिस्थिति के लिए बेहतर तैयार होना चाहिए। पश्चिम अफ्रीका में इबोला के बाद शिक्षा को लेकर एक अभियान चला था, बिल्ड बैक बेटर, यानी अनुभव से सीखते हुए बेहतर पुनर्निर्माण। हमारा भी यही प्रयास होना चाहिए। शिक्षा के संदर्भ में सबसे ज़रूरी होगा टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हुए अंडर प्रिविलेज्ड और ग्रामीण क्षेत्रों में बेहतर डिस्टेंस लर्निंग का प्रबंध। मार्च 2020 में जब से भारत में लॉकडाउन शुरू हुआ, मैं 10 ग्रामीण स्कूलों में यूट्यूब, व्हाट्सएप, मूल्यांकन के लिए गूगल फॉर्म और गूगल क्लासरूम के ज़रिए पढ़ा रहा हूँ। मेरे अनुभव में गरीब या ग्रामीण क्षेत्र में ई लर्निंग द्वारा पढ़ाने में कई परेशानियाँ आ जाती हैं, जैसे बच्चों के पास पीसी या लैपटॉप नहीं होते, मोबाइल फ़ोन भी वे अपने माता पिता का इस्तेमाल करते हैं और कई घरों में तो माता पिता के पास भी मोबाइल फ़ोन नहीं होता, यानी ई लर्निंग में इंटरनेट एक्सेस ही पहली रुकावट बन जाती है। ज़्यादा डेटा पैकेज खरीदना एक और समस्या बन जाती है। अगर कोविड बीमारी की सेकेंड वेव में बच्चे स्कूल नहीं आ सके तो हमें स्कूल बच्चों तक ले जाना है। इसके लिए हमें ओपन स्कूल और इग्नू से प्रेरणा लेनी चाहिए, जैसे गाँव के स्तर पर कंप्यूटर आधारित डिस्टेंस लर्निंग स्टडी सेंटर्स बनाना। इन सेंटर्स में कंप्यूटर साधारण और सस्ते लैपटॉप हो सकते हैं, जैसे क्रोमबुक। अगर इन स्टडी सेंटर्स में इंटरनेट नहीं है तो पेन ड्राइव के माध्यम से उनमें पढ़ने की सामग्री लोड करना। खान अकेडमी जो निशुल्क है और जिसमें अब गणित और विज्ञान के वीडियो ट्यूटोरियल हिंदी में भी उपलब्ध हैं, ऐसे संसाधनों का प्रयोग बच्चों को सिखाना। खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में टीचर्स को इसेंशियल सर्विस प्रोवाइडर मानना ताकि वे लॉकडाउन के दौरान इन स्टडी सेंटर्स में जाकर पढ़ा पाएँ। मेरे विचार में सबसे ज़रूरी है आत्मनिर्देशित शिक्षार्थी कैसे बना जाए, इसको सिलेबस में डालना। अभी अधिकतर स्कूलों में स्पून फीडिंग वाली शिक्षा दी जा रही है। कोविड पैंडमिक के बाद सामाजिक और आर्थिक रूप से दुनिया कैसे और कितनी तेज़ी से बदलेगी, ऐसे अभूतपूर्व परिवर्तन से जूझने के लिए सबसे ज़रूरी है कि बच्चे 21वीं सदी के एकलव्य बने। एकलव्य में जो खुद से सीखने के मानसिक गुण थे, जैसे सीखने की ललक, कड़ी मेहनत, एकाग्रता, आत्मसंयम इत्यादि, औपचारिक शिक्षा को इन मानसिक गुणों को बच्चों में कैसे विकसित किया जाए, इस पर ध्यान देना होगा।
एकलव्य को तो द्रोणाचार्य के पुतले से काम चलाना पड़ा था, मगर आज तो इंटरनेट पर कई वर्चुअल द्रोणाचार्य हैं जो सिखाने को तत्पर हैं। हमें बच्चों को सिखाना है कि वे कैसे ऑनलाइन संसाधनों, वीडियो, ऐप इत्यादि का प्रयोग करते हुए खुद को रोचक और पर्सनलाइज तरीकों से कैसे सिखाएँ। ऐसा करने से बच्चे स्पून फीडिंग की पद्धति से हटेंगे और बच्चों में आजीवन खुद से कुछ भी नया सीखने की क्षमता विकसित होगी। सेल्फ डायरेक्टेड लर्निंग आज के अनसर्टेनिटी के युग में एक अत्यंत अनिवार्य कौशल बन चुका है। शिक्षा से जुड़े सभी लोगों का कर्तव्य बनता है कि हम ये कौशल सभी बच्चों में विकसित करें।